असलाम अलेकूम एवरिवान मैं आपका दोस्त जमशीद एक और नई वीडियो के साथ और आज को जो वीडियो है ये वीडियो पिछले तीन दुनों से एक टॉपिक पे जो की वाइरल चल रहा है उस पे मैं बना रहा हूँ स्पेशले अपने फ्रेंड्स अपने फॉलोवर्स के लिए और जैसे कि आप सबको पता ही होगा नौर्थ कश्मीर के सोपोर डिस्टिक से आजकल एक अंडा बहुत ज़दा वाइरल है जो पिछले तीन दुनों से जिसकी आउक्शन हो रही थी और फाइनली वो अंडा जो है बिख चुका है और उसके बैक्ग्राउंड की क्या स्टूरी है स्टूरी इस तरह से है कि सोपोर में तामेराते मस्जद चल रही थी और आप सबको पता होगा कि मस्जद की जो डोनेशन है वो ओपन होती है कोई भी डोनेट कर सकता है तामेराती मस्जद में तो इसी सिलसले में वहाँ पर एक औरत रहती थी जो कि डॉनेट करना चाहती थी और उसके पास डॉनेशन के लिए कुछ भी नहीं था तो उसने सिर्फ ये नियत की कि मैं मेरे पास तो कुछ है नहीं तो उसने दिल से मस्जिद के तामिरात में एक अंडा डोनेट कर दिया और मस्जिद कमीटी के हवाले कर दिया और मस्जिद कमीटी ने वो डोनेशन जो है अक्सेप्ट कर ली और उस अंडे को जो है फिर उसकी आक्शन कर ली यानि कि उस अंडे की बोली लगाई और जब अंडे की बोली हुई तो जो as per rules जो कीमत होती है सबसे पह रुपे जो आजकेलब भिक रा है अंडा मारकेट में तो उसकी भी वह हुई साथ रुपे से लेकर 10 रुपे तक हुई 10 से लेकर 50 50 से फिर 100 100 जो है वह convert हुआ 1.000 थाजंड में 1.000 50000 में और 50.000 दीरे-दीरे करके 1.000.000 बन गया और 1.000.000 जो है वो बढड के एक लाख पचास हाजार और एक लाख पचास हाजार से लेकर फिर आगे वो 2,00,000 रुपे तक गया और फाइनली जो फाइनल प्रैस हुआ उस अंडे का जो की उस औरत ने डोनेट किया था उसकी जो फाइनल प्रैस गई वो गई 2,26,350 रुपई मैं इंगलिश में भी फिगर्स बता देता हूँ 2,26,350 रुपीज की जो फाइनल प्राइस हुए संडे की हुई है तो इस इवेंट से या इस एपिसोड से हमें क्या सीखने को मिलता है हमें ये सीखने को मिलता है कि जब आपकी नियत साफ हो जब आप दिल से डोनेट करें किसी चीज के लिए, किसी कौज के लिए तो अल्लह तलह रास्ता निकाल देता है और आपको अजर दुनिया में भी मिलता है और आखरत में भी मिलता है तो मेरी जो मेसेज है इस वीडियो के माद्यम से और इस एपिसोड के बैक्गराउंड में जो मेरी मेसेज है मेरे दोस्तों के लिए, मेरे बाईयों के लिए, मेरे बेहनों के लिए, मेरे कश्मीर के अवाम के लिए ये कि आप जब भी कोई भी काम करें, कोई भी अच्छा काम करें, चाहे आप डोनेशन करें, किसी की मदद करें, तो वो दिल से करें, और साफ नियत से करें, आपको उसका अजर इस दुनिया में भी मिलेगा, और आखरत में भी मिलेगा, जिस ओरत ने ये अंडा डोनेट किया उसने उसकी नियत जो है वो बहुत ज़्यादा साफ रही होगी उसने तवक्ल किया होगा कि अल्ला के दरबार में मेरा ये छोटा सा डूनेशन भी कबूल हो जाएगा और देखिए एक छोटा सा अंडा जो की महद 6-7-8 रुपे में मिलता है मारकेट में वो लाकों में भी का तो इससे हमें पता चलता है कि उस औरत की नियत कितनी साफ थी और ये डूनेशन जो था वो कमप्लीटली उसने दिल से किया था ना कि ये शुआफ करने के लिए कि मैं भी कुछ कर रही हूँ या दिखाने के लिए कि मुझे लोग देखें कि मैंने क्या किया सो इट्स बेटर कि हम शुआफ करना आवाइड करें और ऐसे एपोसोड से सीख लें कि जब हम कोई भी काम दिल से करते हैं तो अल्ला भी हमें उस काम को कामयाब होने में साथ देता है और जब हम शुआफ के लिए करते हैं तो हमें कुछ दिन की तारीफ और उसके बाद हम किसी को याद नहीं रहते हैं आई होब आपको आप तक ही मेरा मेसेज पहुंच गया होगा वीडियो को शियर करें लाइक और कमेट में अपनी राए बताएं असलाम अलेकुम रह्मतुल्ह